Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी Worksheet19 Science Subject की है बेटा, 6th class के बच्चों के लिए है, इंग्लिश मीडियम में है। ओके, और 4 तारीख की है बेटा, जिसमें हमारा चैप्टर चला हुआ है लाइट शेडोज़ एंड रिफ्लेक्शन। इसमें आज हम क्या जानेंगे, रिफ्लेक्शन के बारे में जानेंगे। आपको देखो यहाँ पर करके भी दिखाई गई है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, ठीक है, इस तरीके से ही होती है रिफ्लेक्शन, यहाँ पर इमेज में भी दिखाई गई है। तो देखो रिफ्लेक्शन होता क्या है, आपने शेडोज़ क्या होती है, लाइट क्या होती है, ये सब जान लिया। ओके, इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटा बहुत ही। When light rays fall on the object they bounce back. तो मान लो ये कोई ऑब्जेक्ट है, इस पर कोई लाइट रेज पड़ी, यहाँ से सूर्य से पड़ी मान लो, ठीक है, यहाँ से फिर क्या होती है, ये इससे टकरा के बाउंस बैक हो जाती है वापस उसी मीडियम के अंदर। अगर ये इसके अंदर प्रवेश कर जाती तो ये दूसरा मीडियम होता है, ठीक है, तो उसी मीडियम में क्या करती है, बाउंस बैक यानी कि मुड़ जाती है। तो this bouncing back of a light rays is called reflection of light, ठीक है। When light rays fall on the object they bounce back, जब वो उस पर गिरती हैं तो बाउंस बैक हो जाती हैं उसी मीडियम के अंदर, और इसको क्या कहते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट बोलते हैं। ओके, अब बेटा देखो यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी करनी है। To understand the reflection of light कैसे होता है, परफॉर्म this activity. तो आपको एक एक्टिविटी परफॉर्म करनी है, इस तरीके से मिरर के आगे खड़े हो जाना है। Stand in front of a plane mirror, जो कि आपके घरों में होता है बेटा, वो होता है plane mirror. Observe your image and answer the following questions. फिर आपको जो नीचे क्वेश्चन दिए गए हैं इनका आंसर देना है, ठीक है। तो देखो, is the image of your yours the same size as you are. तो क्या आपको सेम इमेज दिखती है जैसा आप होते हो? तो बेटा आप देखना आपको सेम टू सेम दिखता है, ऐसा तो है नहीं कि आपके हाथ ज़्यादा मोटे हो गए या पैर ज़्यादा मोटे हो गए, सेम ही दिखते हो, तो क्या लिखोगे, येस, ठीक है। फिर now raise your left hand and which hand is raised by your image. जब आप अपना लेफ्ट हैंड रेज करते हो ये वाला, तो क्या होता है, इसमें ये वाला उठेगा, तो इधर से देखोगे बेटा बेटा तो ये क्या है, इसका राइट हैंड है, ठीक है। तो ये चीज़ इसमें उल्टी होती है, तो आप क्या कहोगे, hand is raised by your image is left, ठीक है। आप लिखोगे hand raised by image is, क्या लिखोगे, लेफ्ट था ना, तो राइट, राइट हैंड, ठीक है, H A N D R A I S E D, ठीक है, image I M A G E, ठीक है। Hand raised by image is right hand. Okay, अब नेक्स्ट बेटा, now walk two step backward and what happen to your image. मान लो ये क्या है बेटा, एक मिरर है, इसके सामने तुम खड़े हो, ठीक है, तो इतनी दूरी पर खड़े हो। अब आप इसमें से क्या करते हो, एक कदम ये, दो कदम ये, यहाँ पर आकर खड़े हो जाते हो, ठीक है, अब क्या होता है, इतनी दूरी पर, जितनी दूरी पर ये था, यहाँ पर ये है, ठीक है, आपकी जो इमेज बनी है। अब आप पीछे दो कदम चले तो ये भी दो कदम पीछे चलेगा, आप देखना करके, ठीक है, आप ये ऑब्जर्व करोगे तो आप क्या लिखोगे, now walk two step backward, what happen to your image. आप लिखोगे image also step backward, also step, also two step, या फिर आप ऐसे लिखो बेटा, image also walk two step backward, ठीक है, ये लिखोगे कि जो इमेज है हमारी वो भी पीछे दो कदम चलती है, ठीक है। अब बेटा नेक्स्ट एक एक्टिविटी देखो, यहाँ पर आपको यहाँ पर ये दिख रहा होगा, when Mahesh stands in front of mirror, ये महेश है, ये मिरर के सामने खड़ा है, he can see a figure which resemble him. तो ये अपनी एक इमेज देख रहा है जिसमें ये हूबहू अपने जैसा दिख रहा है, ठीक है। इसी को हम क्या बोलते हैं, इमेज बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है, इसकी इमेज है। ऐसे ही और भी वस्तुओं की इमेज हमें दिखती है। When light fall on the Mahesh from the light source like the sun और bulb, these light rays get reflected again, ठीक है। तो मान लो यहाँ से कोई लाइट इस पर पड़ी बेटा, ठीक है, ये इससे रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पर जाती हैं, ठीक है, यहाँ पर जा रही है, हर जगह से रिफ्लेक्ट होकर, मान लो यहाँ पर पड़ी, यहाँ से पैरों पर पड़ी, पैरों से पैर पे चली गई, तो ये इमेज इसकी बन गई, जैसे हमने कल देखा था अपनी, मतलब कि बेटा वो पिन होल वाले कैमरे में देखा था अपनी लास्ट वर्कशीट में, सेम टू सेम, मतलब यहाँ से आई पिन होल कैमरे में जाके यहाँ पे नीचे दिखा दिया, इधर नीचे से बन के ऊपर चली गई, तो ये इमेज बन गई थी इस पेड़ की यहाँ पर, ठीक है, इसी तरीके से बनी। अब क्या होता है बेटा, यहाँ से इस इमेज से फिर से रिफ्लेक्ट होकर इसकी आंखों में जाती है ये सारी इमेज, और जिसकी वजह से ये अपनी इस इमेज को देख पा रहा है। समझ रहे हो इस बात को, ये क्या है, मिरर है, ठीक है, इसके सामने कोई खड़ा है, यहाँ पर कोई लाइट सोर्स है, इस पर लाइट पड़ी और इसमें जाके गिरी, ऐसे गिरी और यहाँ पर एक इमेज बन गई। अब इस इमेज से फिर से रिफ्लेक्ट होकर इसकी आंखों में जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से ये इस इमेज को देख पाता है। तो समझे यहाँ पर क्या लिखा है, when light fall on the Mahesh from the light source like sun and bulb, these light rays get reflected again, ये दोबारा से रिफ्लेक्टेड हो जाती है, दस फॉर्मिंग ए इमेज, और एक इमेज बनाती है। When these reflected rays enter Mahesh eyes, और जो ये रिफ्लेक्टेड रेज है जब आंखों में एंटर करती है महेश की, तो ये अपनी इमेज को देख पाता है, ठीक है। So from this activity we observe some of the characteristics of the image formed in a plane mirror. तो बेटा प्लेन मिरर के अंदर जो इमेज बनती है उसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स हमने यहाँ से सीखे, अब उनको हम रिवाइज करते हैं, ठीक है।
तो देखो, characteristics of image formed in a plane mirror, the image formed is of the same size. Image कैसी थी? सेम साइज की थी, as that of the object, ठीक है। दूसरा, the image is literally, laterally inverted, ठीक है। तो कैसी है वो, मतलब कि लेटरली इन्वर्टेड क्या होता है बेटा, टॉप और बॉटम तो सेम रहता है, सिर तो ऊपर ही रहता है, ऐसा थोड़ी कि पैर ऊपर दिख गए और सिर नीचे, ये तो सेम रहते हैं, लेकिन जो लेफ्ट हैंड है वो राइट हैंड दिखता है, राइट साइड की जो चीज़ें है वो लेफ्ट हैंड पर दिखाई देती है, तो इसको बोलते हैं लेटरली, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है बेटा, ये इस पर क्वेश्चन बनता ही बनता है इसका, ठीक है। The image O is formed behind the mirror at the same distance as that of the object. और जो मिरर के पीछे बेटा जो इमेज बनती है वो सेम डिस्टेंस पर होती है जितना ऑब्जेक्ट का यहाँ से यहाँ तक होता है, जितना इस मिरर से ऑब्जेक्ट होता है इतना ही मिरर से इमेज बनती है, ठीक है। तो आपने तीन चीज़ें सीखी, सेम साइज होता है, लिटरली इन्वर्टेड होती है और सेम डिस्टेंस पर होता है। ऐसे याद करो, सेम साइज, लिटरली इन्वर्टेड और सेम डिस्टेंस पर। अब फोर्थ पॉइंट क्या है बेटा, when you walk backward while standing in front of the mirror, जब आप, अ, मिरर के सामने खड़े हो और पीछे चलते हो, your image also move backward, तो आपकी इमेज भी पीछे जाती है, ठीक है। As image which appear to be real but not, और जैसा कि हमें लगता है कि ये रियल में हो रहा है, जबकि ये रियल इमेज नहीं होती है, ठीक है। रियल इमेज कौन सी होती है, जो हम किसी पर्दे पर ले सकते हैं। हम इसको किसी अगर दर्पण के पीछे देखेंगे तो दर्पण के पीछे तो कुछ भी नहीं होता, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, रियल इमेज नहीं होती है ऐसी, ठीक है। अब एक एक्टिविटी है बेटा यहाँ पर, ठीक है। एक्टिविटी क्या है, write the letter A B C to Z on a paper and face the paper towards a plane mirror. आपको ए बी सी डी लेने हैं, जैसे यहाँ पर खड़े हो, मान लो अपने हाथ में ए बी सी डी वाला पेपर ले लिया, तो यहाँ पर आपको जो ए बी सी डी के लेटर हैं वो उल्टे दिखाई देंगे, ठीक है। जैसे कि मान लो क्या है बेटा, ये बी है, ठीक है, यहाँ पर आपको ये इस तरीके का दिखाई देगा उल्टा, ठीक है, दर्पण में देखने पे। तो इसीलिए अब तुम्हें पढ़ा, पता होगा बेटा, read the word written in the vehicle. तो व्हीकल पर जो ये लिखा होता है ये समझ नहीं आता, ये उल्टा लिखा होता है एम्बुलेंस, इसका मीनिंग एम्बुलेंस होता है। तो देखो एम्बुलेंस ऐसा क्यों लिखा होता है, जो इसके आगे गाड़ी होगी उस गाड़ी के अंदर आगे क्या होता है बेटा, बीच में एक मिरर होता है जिसमें से ये इस गाड़ी की इमेज देखता है। इस गाड़ी के आगे उल्टे अक्षरों में लिखा है, तो यहाँ पर जब ये इस मिरर में कैसे दिखाई देगी, इसका फिर से उल्टा हो जाएगा। अब इसको हम फिर से मिरर लगा देंगे तो हमें ये इस तरीके का सीधे दिखाई देगी, ठीक है। तो अगर उल्टा लिखेंगे और मिरर में देखेंगे तो हमें वो सीधा दिखाई देगा। तो उस वाले को, गाड़ी वाले को ये कैसा दिखाई देगा, सीधा, जिससे वो क्या करेगा, उसको रास्ता दे देगा ईजीली, ठीक है। अब बेटा आपको ये करके भी देखनी है एक्टिविटी। फिर अब क्वेश्चन आंसर करते हैं इसके। What is reflection of light, तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या है बेटा, when light rays fall on the object they become, they bounce back, this bouncing back of light rays is called reflection of light, ठीक है। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा आपका, आपका What is the ratio of size of the image to the size of the object form by a plane mirror? तो बेटा वन रेशो वन रहेगा, क्योंकि अगर आपकी इमेज का साइज पाँच है तो आपकी जो क्या नाम है, सॉरी आपका साइज पाँच है तो इमेज का भी पाँच बनेगा, ठीक है। तो जिससे क्या होगा, वन रेशो वन आएगा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन क्या है बेटा, can we see our reflection on anything other than a mirror, write their names. क्या हम अपने, क्या बोला गया बेटा, क्या हम मिरर के अलावा भी अपनी इमेज किसी और में देख सकते हैं? तो हाँ बेटा, जैसे आप नए घर में बर्तन वगैरह आते हैं तो उसमें देखोगे आपकी जो इमेज आपकी शक्ल उसमें दिखाई देती है, तो आप कह सकते हो yes we can see our image in new utensil, ठीक है। यूटेंसिल्स मतलब बर्तन, ठीक है, सच एज सच एज टम्बलर, या आप ये लिख दो ग्लास, ठीक है, स्पून, प्लेट, इन सब में हम देख सकते हैं, ठीक है, स्टील की जो होंगी। Okay, yes we can see our image in new utensil such as tumbler, glass, spoon और प्लेट। ओके, अब नेक्स्ट क्या है बेटा, write your name on a paper and keep the paper in front of a plane mirror. आपको नेम लिखना है अपना, मान लो आपका नेम क्या है, राधा है, ठीक है। अब आपको प्लेन मिरर के सामने इसको रखना है, ऐसे ही पकड़ना अपने हाथ में। फिर आप क्या देखोगे, आपकी इमेज बनेगी तो कुछ इस तरीके से बनेगी बेटा, ठीक है, उल्टा दिखाई देगा आपको, ऐसे बनेगी, ठीक है। आप करके देखना और फिर आपको ये लिखनी है, बहुत मज़ा आएगा आपको ये करने में। पहले आप सीधा नाम लिखना, पेपर को इमेज के सामने रखना तो आपको ये इस तरीके का दिखाई देगा। फिर आपको ये सेम टू सेम बनाना है अपनी नोटबुक में। और आप इसके सामने भी बेटा इसको भी ना वर्कशीट को अपने फ़ोन को मिरर के सामने लेके जाना तो आपको ये एम्बुलेंस दिखेगा लिखा हुआ, ठीक है। तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको भी बड़ा मज़ा आया होगा इसको समझने में, करने में। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना बेटा। और अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो में इतना ही बेटा, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.